ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada ji ने बताए, बद्ध जीव किसी भी हालत से अपना प्रचेष्टा, प्रयास प्रचेष्टा के द्वारा अपना वास्तव मंगल का अनुसंधान नहीं कर सकता। ब्रह्मांडो भ्रमण करते करते ये चौदह भवन घूमते घूमते किसी भी जीवात्मा का सौभाग्य होता है। ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद अर्थात कृपा के द्वारा इनके बुद्धि शुद्धि हो जाती। इसके बाद भवसागर पार करने का चिंतन अपने में पैदा होता है। सांसारी जीवों का हृदय में किसी भी हालत से क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या मंगल का रास्ता है, क्या अमंगल का रास्ता है, ये जो विचार इन बद्ध जीवों के हृदय में पैदा होता है, those are all apparent, आपेक्षिक। संसार में भटकते हुए जीवात्माओं को ये पता नहीं है ये वास्तव मंगल क्या है। संसार में रहते हुए वो सोचते हैं जो जन्म हुआ उसके बाद पढ़ाई लिखाई करना ठीक से, और पिता माता भी ऐसे ही बोलते हैं अच्छा पढ़ाई लिखाई नहीं करो तो अच्छा जाएगा, शादी नहीं होगा, पहले से ही ये शिक्षा देते। लेकिन शास्त्रों का विचार ये होता है, भगवान श्री कृष्ण परात्पर अखिलेश्वर भगवान श्री कृष्ण ने उद्धव जी को साक्षात बताए, स्वाविद्या तत्मतिर्जया। भगवान श्री कृष्ण उद्धव को शिक्षा देने का समय ये बताएं, उद्धव विद्या तो वो होते हैं जिसके द्वारा हमारा चरण में जीवों का मति रति बन जाए। जब तक भगवान की चरण में रति मति ना हो, वो विद्या का कोई कीमत नहीं है। ये हम हार हालत प्रमाण कर सकते हैं आपका सामने एक एक उदाहरण के द्वारा। हमको ये जानकारी है, हमारे ये बात सुनकर हमारे सामने बैठे हुए श्रोता लोगों में किसी किसी का ये भावना पैदा होगा कि महाराज जी सब क्या बात बोलना शुरू कर दिया। भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को वही भागवत का ग्यारह, ग्यारहवां स्कंद में सुंदर बताएं, बहुत सारे आदमी अपने को बुद्धिमान मानते हैं। हर आदमी सोचते हैं कि हम बुद्धिमान हैं, ये बोका है। भक्ति विनोद ठाकुर बताते हैं जो हमारे समाज का जितना आदमी है, they all think we are intelligent, really so. According to your own estimation you are intelligent. तुम्हारा अपना हिसाब के द्वारा तुम वास्तव सोचोगे, वास्तव तो नहीं है, लेकिन सोचोगे हम ही बुद्धिमान हैं, बाकी आदमी भूखा है। लेकिन बुद्धिमान किसको बोला जाए, इसका बारे में भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी को फिर बताएं। सुंदर, इसको सुनना चाहिए, इसको याद रखना चाहिए। ऐसा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीनम यत् सत्यम अनृते नेह मर्तेन अपनति अमृतम। ऐसा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीनम, ऐसा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीनम। बुद्धिमान जो सोचते हैं हम बुद्धिमान हैं, ये सारे ये आदमी सोचते हैं कि हम बुद्धिमान में, इन सबों में वो वास्तव बुद्धिमान है जो अपना बुद्धि के द्वारा, मनीषा के द्वारा, वो मनीषी वो है, मनीषियों में वो वास्तव मनीषी है। ऐसा बुद्धिमताम बुद्धि मनीषा च मनीषीनम जत सत्यम अनृते नेह मरते न अपनति अमृतम। ये शरीर मिला है, लेकिन ये शरीर के द्वारा वास्तव अमृत का अनुसंधान करना चाहिए। जो अमृत कुंभ मेला में मिलता है, ये अमृत का बारे में हम बोलने नहीं बैठे। जिस मेले में अमृत मिलता है, ये जो कुंभ मेले में, ये अमृत ज़्यादा दिन तक रहेगा नहीं। लेकिन हम जो अमृत का बारे में बताए, ये तो आपको मालामाल कर देगा, भगवत प्रेम में डुबा देगा, भगवत प्रेम के सागर में। भगवत का महिमा, पद्म पुराणोक्त जो महिमा है उसमें देखा जाए, उसमें जब परीक्षित महाराज जी को सुखदेव जी कथा करने के लिए बैठे, महाराज मंगल का यही रास्ता है, भगवान का कथा सुनो, अमृतमय हो जाओगे।
और भगवान श्री कृष्ण दसम स्कंद में भी सुंदर बताए गोपियों को, मई भक्ति ही भूतानाम अमृतत्वाय कल्पते। ये अमृत का व्याख्या हो रहा है अभी। मई भक्ति ही भूतानाम अमृतत्वाय कल्पते। हमारे, हमारा साथ जो भक्ति का संबंध जोड़ भक्ति करते हैं जीव, जितना सा, जो जीव भक्ति करेगा, हमारा ऊपर भक्ति करना ही वास्तव अमृत। और पद्म पुराण का जो महिमा, भागवत महिमा, उसमें बताया गया, जो सुखदेव गोस्वामी जी जब परीक्षित महाराज जी को बताए, जब ये Hari-katha, भगवान का कथा अमृत सुनो, भागवत कथा, तो स्वर्ग से देवता लोग आ गया, देवता लोग देवता लोग पहुंच गए, पूरा तमाम उसका झुंडू पहुंच गए। और सुखदेव गोस्वामी जी का सामने एक प्रस्ताव, एक प्रपोजल प्रपोजल एक प्रस्ताव रख दिया। परीक्षित महाराज तो श्रोता है, बैठे हैं, अभी कथा शुरू नहीं हुई। सुखदेव गोस्वामी जी को प्रार्थना किए देवता लोग, ये महाराज आपको तो इसको अमृत पिलाना है, इसको ये मरने का बारी आ गया, ये मरने से इसको छुटकारा देना है, तो एक काम करते हम अमृत का कुंभ लाए, अमृत का कुंभ लाए स्वर्ग से, इनमें से आप ये परीक्षित महाराज को पिला दो और भगवत कथा अमृत जो है वो क्यों ना हम लोगों को पिला दो। सुखदेव गोस्वामी बड़ा भारी दुखी बन गए, बोले देखो क्या अकलमंदी है, कैसा बुद्धि खराब है, कहाँ ये जगत का अमृत है और कहाँ भगवत कथा अमृत है, ये दोनों के साथ तुलना करने के लिए लोगों का है प्रेरणा आ रहा है। कैसे ये लोगों का बुद्धि है कि दोनों अमृतों में कैसे तुलना हो सकता है। ये तो स्वर्ग का अमृत है और भागवत कथामृत ये तो दूसरा चीज होते हैं। क कांच क मनिर महान, एक टुकड़ा कांच रास्ता में पड़ा हुआ है, उसके साथ बहु कीमती एक हीरे की तुलना दिया जाए तो उसको तो मूर्ख बोला जाएगा। और सुखदेव गोस्वामी का, गोस्वामी जी का दिल में बड़ा भारी दुख हुआ। उन्होंने बताया, देखो, ये देवता लोग अपना कार्य को सिद्धि करने के लिए बड़ा मतलब बाज है। स्वकार्य कुशला सुराहा। स्वकार्यो मतलब अपना मतलब को हासिल करने के लिए लोग बड़ा चतुर है। और देखो क्या प्रस्ताव लेके आए हैं, दिमाग खराब हो गया। सकार्य कुशला सुराहा। तो महाराज, ये अमृत प्राप्ति करने के लिए शिला हमारा भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जी भी दौड़े नहीं, भक्ति विनोद ठाकुर जी भी दौड़े नहीं। चैतन्य महाप्रभु साक्षात परापर अखिलेश्वर, इसका भी बारे में लिखा नहीं है कि कुंभ मेला में कुंभ स्नान करने के लिए दौड़े हैं नित्यानंद प्रभु, कोई लिखे अरे हम भी अपना बाल सफेद होने चला, कभी भी कुंभ मेला में नहाने के लिए व्यस्त नहीं हुआ। वृंदावन में कुंभ हुआ था, बहुत सुंदर, बड़ा भारी, रुचि नहीं है, क्योंकि वो कुंभ में स्नान करके जो धन पुण्य करोगे उसके द्वारा जो अमृत आपको उस नहाने का बाद मिलेगा वो तो रहेगा नहीं। ये ब्रह्मांड भ्रमण करते करते किसी का सौभाग्य हो जाए तो वो सत्संग करते हैं, साधु संग। महाराज जी ने कल रात को बताए थे, आज का चर्चा का विषय होना चाहिए कि बद्ध जीवों का क्या हालत है, painful situation in which they are putted into, किस हालत में ये लोग रहे हैं और बद्ध जीवों का मंगल का रास्ता कैसे हो जाए, इसका बारे में थोड़ा चर्चा करने के लिए महाराज जी बताए थे। हमने शुरुआत में भी बताए, ब्रह्मांड भ्रमित, ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव, गुरु कृष्ण प्रसादे पाए भक्ति लता बीज। ये ब्रह्मांड भ्रमण करते करते अहो भाग्य किसी का है तो गुरु वैष्णवों का कृपा मिल जाता है, तो ये संसार का पार जाने के लिए इसका अंदर में इच्छा पैदा होता है। जब तक साधु संग नहीं हो जाए, ये संसार का सुख जो कुछ भी नहीं, ये संसार का सुख कुछ भी नहीं, ये पता नहीं चलेगा। जब तक वास्तव साधु संग ना हो जाए, उसका दिल में ये भावना ही नहीं आएगा। वो सोचेगा जगत का आदमी का विचार है खाओ पियो जियो, एंजॉय योरसेल्फ, इसी में पड़ा रहेगा। इसका बाहर वो चिंता भी नहीं कर सकता, सोच भी नहीं सकता। क्यों? बोला माया देवी का जो प्रभाव है, माया देवी का प्रभाव के द्वारा ये सब माया में इल्यूजन, माया में डूबे हुए हैं। इसके बाहर जो कुछ दुनिया है इसका बारे में किसी को कुछ जानकारी है नहीं। ज्यादा से ज्यादा लोग सोचते हैं कि मरने का बाद खूब दान पुण्य कर दो और स्वर्ग में हम लोग पहुंच जाएंगे, वहां बहुत भोगेंगे, बस बड़ा मजा मस्ती आ जाएगा। लेकिन गीता में बोला हुआ है उधर भगवान श्री कृष्ण बताएं, खीने पुण्य मत्तलोकं विशंति, दान पुण्य करो, खूब कमाओ, उसके बाद पुण्य के द्वारा आपका स्वर्ग में आपका बस्ती हो जाएगा, लेकिन परमानेंटली नहीं, थोड़ी दिन के लिए व्यवस्था हो जाएगा। उसके बाद बहुत भोग भोग लो, भोगने के बाद आपको फिर इधर आना पड़ेगा इस जगत में। खीने पुण्य मत्त लोकं विशंति, मर्त लोक में आपको भेजा जाएगा। आप अगर बोलोगे महाराज दो दिन तो फिर आराम करने दो, वो सुनेगा नहीं, धक्का दे के निकाल। जैसे नौकर को चोरी करने का बाद मालिक धक्का दे के निकाल देता है, भाग यहां से, वो कोई एक बात सुनेगा नहीं, वहां से धक्का दे के आपको निकाल देगा। बुद्धिमान आदमी वो है, ये शरीर रहते हुए विचार बनाए अच्छा से कि महाराज ये जो मकान बारी है, ये संपत्ति है, ये जो बीवी बच्चे सब लेके हमारा ये जो मजा मस्ती चल रहा है, ये कहाँ तक चलेगा। इसी का बारे में कल थोड़ा बहुत उठाया था बात को, पर मैंने थोड़ा बहुत उठाया था, क्लियरली चर्चा नहीं हुआ था। भागवत में इसी का बारे में बताया था, जीवो सो तत्व जिज्ञासा। जीव जीवों का अंदर में जब तत्व जिज्ञासा पैदा ना हो जाए, ये तत्व जिज्ञासा क्या होता है महाराज, हमने तो कभी सुना नहीं। तत्व जिज्ञासा ये होते हैं, मैं कौन हूँ, कहाँ से आए, कहाँ जाएंगे, ये शरीर छूटने का बाद मेरा हालत क्या होगा, ये सब जो चिंता किसी का अंदर में आए तो उसी को ही बोला जाता है तत्व जिज्ञासा। इसका बात कुछ है कि नहीं, भगवान भगवान बोल के शब्द सुना है, ये कौन है, कहाँ रहते हैं, इसको देखा क्यों नहीं जाता, और कैसे देखने का व्यवस्था क्या है, इसका बारे में साधु संतों का साथ पास ही आपको ये खबर मिलेगा, बाजार में नहीं मिलेगा। बहुत मज़ेदार कथा आपको बाजार में मिलेगा, लेकिन ये कथा में बीर्ज नहीं है। जैसे आप जानते हो 15 अगस्त में मैदान में गान सैल्यूट होते हैं, जानते हो मिलिट्री लोग गुम गुम गुम, लेकिन उसका अंदर में गोली नहीं रहते। बड़ा मज़ेदार कथा बाजार में चल रहा है। एक एक कथा सुनोगे, आप मलाई खाओगे और झूमोगे। वृंदावन में देखते रहते हैं, वृंदावन में आते हैं, मलाई खाते हैं, इधर उधर घूमते हैं। बिहारी जी को थोड़ा गुलाब का माला भी चढ़ा दिया और इधर उधर घूमे, समोसा खाया और थोड़ा बहुत कथा चल रहा है टीवी में देख रहा है इधर उधर, और मजा मस्ती किया, चल दिया, वृंदावन दर्शन हो गया। लेकिन अपराकृत जगत का जो दर्शन है ये ऐसे दर्शन नहीं होता। अपराकृत जगत का जो कुछ भी है, भगवान का भक्त, भगवान का नाम, भगवान का धाम, जितने सारे कुछ है, ये अपना प्रयास प्रचेष्टा का द्वारा आप देख लोगे, ये संभव नहीं है। आप बोलोगे महाराज हमारे तो आंखें हैं, आंखें हैं, हम तो देख लेंगे, हम जाके बिहारी जी को देख लेंगे, गोविंद जी को देख लेंगे, क्यों आप बोल रहे हो तो देखा नहीं जाता है। वास्तव बात यह है, अपराकृत जगत का कुछ भी देखने जाओ तो आपको ये कान का सहारा लेना पड़ेगा। ये बोले महाराज कैसे? आप सोचो जब आप बच्चे थे या तो आपका घर में बहुत बच्चे पैदे, इधर उधर पड़ोसी आपका घर में भी बच्चा जन्म लेते देखे होंगे। जब बच्चा पैदा होते हैं, पैदा होने का साथ साथ इतना ज-, इनके जो जितना सारे सेंस ऑर्गन है, इंद्रियां हैं, सब एक साथ परिस्फुटित नहीं होता। पहले परिस्फुटित होता है कान। जब बच्चा पैदा होता है उसका जितना सारे सेंस ऑर्गन है, त्वचा है, नाक है, आंखें हैं, कुछ भी सब है, हस्त पैर, हाथ पैर सब कुछ है, लेकिन सबसे पहले जो सेंसिटिव ऑर्गन है वो कान, सब सबसे पहले इसका फंक्शन शुरू होता है। आप परीक्षा करके देख लेना, कोई भी बच्चा पैदा हुआ है, दो साल, चार साल, पाँच, दो, दो तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन हुआ, बच्चा पड़ा हुआ बिस्तारा में, आप उसको देखोगे जब ऐसा ऐसा करोगे, वो देखेगा कहाँ से साउंड आ रहा है, ऐसा ऐसा देखेगा। बच्चा का स्वभाव है क्योंकि ठाकुर जी का यही व्यवस्था है। कोई बच्चा पैदा हो, कोई संतान, सबसे पहले इसका जो कान है, हियरिंग ऑर्गन, ये पहले वो उसका फ़ंक्शन शुरू हो जाता है। आगे चलकर जितना भी आपका उम्र हो, हम जाने इस जगत में जितना सारे आप शिक्षा तरंगो आपका हृदय में चढ़ा हुआ है, आपका जो शिक्षा तरंग जो चढ़ा हुआ है दिमाग में, हृदय में चढ़ेगा तो अपराकृत शिक्षा। हृदय में चढ़ने वाला जो शिक्षा है तो अपराकृत शिक्षा। तो दिमाग में चढ़ा हुआ है जो शिक्षा, जो कुछ भी हम एजुकेशन किए हो, पहले देखो आपका जो परिचय हुआ है, अक्षर का परिचय, अ, आ, का, खा, सब परिचय हुआ है, वो कानों के द्वारा ही हुआ है। उसके द्वारा बस आपका ज़िंदगी चलते रहे, कॉलेज का एजुकेशन भी कंप्लीट हुआ, सब कुछ हुआ, यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में जो शिक्षा है, सब कुछ, यहाँ तक भी घर में जो शब्दों का विनिमय होता है, ये आपका ऑफ़िस अदालत में जो आपका ऑफ़िस अदालत में, ऑफ़िस अदालत में हाँ ऑफ़िस अदालत में आपका जो जो शिक्षा, जो भाव का विनिमय होता है, ये सारे शब्दों के द्वारा ही होता है। शब्दों छोड़ के आपका ये जो संसार, ज़िंदगी, आप सोच भी नहीं सकते हो। लेकिन आप कभी सोचे नहीं कि अपराकित जगत का जो शिक्षा है, वो शिक्षा अपराकित जगत का जो शिक्षा है, वो लेने का जो तरीका है, वो अलग सा है। अपराकित जगत का शिक्षा लेने के लिए आपको साधु संग, सत्संग चाहिए। सत्संग होने से आपका सुविधा मिलेगा। अपरागिक जगत का सारे वार्ता सुनने को आपको मिलेगा। और धीरे धीरे क्या हो, आगे चल के आपका मन में भक्ति का भाव पैदा होगा, गुरु वैष्णव चरण में आश्रय हो जाए, उसके बाद वास्तव भक्ति शुरू होगा। गुरु चरण में आश्रय लेने का बाद, गुरु वैष्णव चरण में आश्रय लेने का बाद ही, ए, गुरु वैष्णव चरण में आश्रय लेने का बाद ही आपका वास्तव भक्ति शुरू होता है। संबंध ज्ञान नहीं होने से कभी भक्ति शुरू नहीं होगा। संबंध ज्ञान नहीं होने से कभी वास्तव भक्ति शुरू नहीं होता। इसका बारे में हम कभी चर्चा करेंगे। अभी बद्ध जीवों का अवस्था क्या है महाराज? बद्ध जीवों का अवस्था है बंधन। बद्ध जीवों का अवस्था क्या है? बोले बंधन है। लेकिन किसी को पूछो, वो बोले महाराज तो हम मजे में हैं, कौन सी बंधन है? ये बंधन दिखाई नहीं पड़ता, रस्सी का बंधन नहीं है, किसी पार में हथकड़ी नहीं लगाए हुए हैं, फिर भी ये बंधन अजीब सा बंधन है। यही बंधन असली बंधन है। ये बंधन से जब तक छुटकारा ना मिले तब तक बद्ध जीव का ये संसार भ्रमण कभी बंद नहीं होगा। शंकराचार्य जी सुंदर बताएं, शंकराचार्य जी का कहना है पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि मातृ जठरे शयनम। ये जो है ये आपका समाप्ति नहीं होगा। ये शरीर का बाद शरीर छोड़ दोगे, इसका बाद दोबारा शरीर पकड़ना पड़े, कौन सी जोनी आपको मिलेगा कोई ठिकाना है नहीं। शास्त्र में पद्म पुराण में है, जलजा नवलक्षानी स्थावरा विंशलक्षति किमि है किमिन किमिनाम रुद्र संख्यको है दस लक्षानी पक्षीणाम दशलक्षकम है और चतुर और त्रिंशत लक्षानी पशवः चतुर्लक्षानी मानवः। ये सब हिसाब करके देखो, डार्विन साहेब का जो विचार है, डार्विन साहेब विचार करके अस्सी लाख जोनी का लाइफ साइंस में दिया हुआ है। किसी भी आदमी इधर पढ़ा लिखा सब किया हुआ है, सब जानते हैं। अस्सी लाख जोनी का हिसाब दिए हुए हैं डार्विन साहेब, वैज्ञानिक साइंटिस्ट। लेकिन आज चार लाख उसका हिसाब में नहीं आया भागवत में, लेकिन पूरा दे दिया है। जलजा नवलक्षानी स्थावरा विंश लक्ष सब हिसाब करके देखो, एक एक करके चौरासी लाख जनी आ गया भागवत में। सुंदर। ये भ्रमण करते करते कभी वास्तव साधु संग, वास्तव क्यों बार बार बोल रहे हैं? वास्तव साधु संग ये है जे साधु का, ये रूप गोस्वामी पर सुंदर वर्णन किए, साधु का साथ छह किस्म का व्यवहार अगर आपका आप अगर आपका ददाती प्रतिगिन्नाथी पृच्छति गुज्जमाचाती भुंगते भजयते, ये जो छह किस्म का किसी पहुंचा हुआ साधु का संत आपका हो गया, तो इसका बाद आपका अंदर में सुकृति का संचय ऐसे हो, आप प्रवचन सुनने को मिला, सब कुछ ये संग हो गया तो आ, इसका बाद आपका तो बहुत मंगल का रास्ता खुल जाएगा। लेकिन गुरु वैष्णव चरण में जब तक शरणागत ना हो जाओ तब तक आपका वास्तव मंगल का रास्ता खुलता नहीं। शरणागत मतलब गुरु वैष्णव का चरण में आपका जो अभिमान है, अभिमान का विसर्जन उनके चरण में दे दो। उसके बाद गुरु वैष्णव गुरु जी आपको हरिनाम देंगे, मंत्र देंगे। इसके बाद बद्ध जीव क्या करे, ये जो साधन गुरु जी दे दिए हैं ऐसे करते चलो, मंत्र जपते जपते आचरण करते करते आपका अंदर में वो पूरा भावना पैदा होगा, आपका वास्तव स्वरूप क्या है। चैतन्य चरितामृत में साफा बोला हुआ है जे जीवेर स्वरूप है कृष्ण नित्यदास। जीव का वास्तव स्वरूप है कृष्ण का नित्यदास, चाहे वो माने और ना माने, क्योंकि सारे भगवान श्री कृष्ण से आए हुए हैं। जितना सारा अनंत ब्रह्मांड में जितना सारे जीवात्मा हैं, सारे भगवान श्री कृष्ण से ही आए हुए हैं। गीता में भी सुंदर भगवान बताए हैं, ममैव अंश जीव लोके जीव भूत सनातन। ममैव अंशो एवं मतलब एकदम स्टैम्प लगा दिया, ममैव अंश जीव लोके जीव भूत सनातन। हमारा ही ये सब अंश है, हमसे ही आए हुए हैं। अंश मतलब ये भगवान को काट के अंश बनाया ऐसा नहीं। जैसे सूरज है आसमान में, उनसे जो सूरज का किरण आते हैं, ये किरण आते हैं जैसे, ऐसे जीव का स्थिति है। जीव का स्थिति बड़ा अजीब है। जीव को शास्त्रों का उपनिषद और शास्त्रों का विचार से बताया गया तटस्थ शक्ति, मार्जिनल पोटेंसी बोला गया शास्त्रों में। जीव का हालत जो है वो बड़ा अजीब सा है। इधर माया जगत है, वहां भगवान का वैकुंठ जगत है, चित जगत है, इसका बीच में जीव का स्थिति है। जैसे एक समुंदर या नदी है, नदी का पानी जहाँ खत्म हुआ वहां एक मार्किंग लगाओ, ये पानी इधर खत्म हुआ, यहाँ से तट अर्थात जमीन शुरू हुआ, और जमीन में थोड़ा थोड़ा पानी भी स्पर्श होता है, लेकिन एक रेखा को अंकित करो तो इसी रेखा का जो स्थिति है, जैसे ना पानी और स्थल इसका बीच में है, दोनों से स्पर्श हुआ है। ये जीवात्मा, इसको शास्त्रों में बताया गया तटस्थ शक्ति। तटस्थ शक्ति का मतलब ये है, ये अगर चाहे तो भगवान का ओर चल सकता है, क्योंकि चिद अंश है, चिद है। जितना सारे जीव सब अंदर में ये शरीर है, शरीर का बात ये जो स्थूल शरीर है, इसके अंदर में सटल बॉडी है, सूक्ष्म शरीर है, कारण शरीर। इसके बाद आपका चित चित अंश जो जीवात्मा है, आत्मा है, ये इसका अंदर रहते हैं। तो मतलब इसका ऊपर दो आवरण है, एक आवरण है आपका स्थूल शरीर, पंचभूत से बना हुआ है, क्षिति अपो तेज मरुद्बम। इसके बाद सूक्ष्म शरीर है, किसी को जानकारी नहीं है, जो शास्त्रविद वो जानते हैं। इसका कंस्टिट्यूएंट है, किससे बना, किससे बनाया हुआ है, ये कारण शरीर है। कारण शरीर ये नाम इसलिए दिया हुआ है कि ये कारण शरीर ये इसलिए नाम दिया हुआ है, यही दूसरे जोनी में भेजने का कारण है। समझा नहीं मेरा बात। ये ये शरीर छूटने के बाद दूसरे जोनी में आपको भेजने का लिए ये कारण बन जाता है, इससे कारण शरीर बोला है। तो भक्ति विनोद ठाकुर जी ने कीर्तन में लिखा है, लिंग भंग है अनासी। कीर्तन करते करते जब ऐसा स्थिति हो जाए तो ये लिंग मतलब ये कारण शरीर, लिंग शरीर ये रैप्चर हो जाता है, ब्रेक हो जाता है, तब जीव का वास्तव स्वरूप जो है, जो हम सचमुच कृष्ण का दास है, इसका अनुभव हृदय में आता है, उसका पहले नहीं आता है। ये जो सूक्ष्म शरीर है, इसका कंस्टिट्यूएंट गठन क्या है, बोले मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार, इनके द्वारा गठित है। एक ही अंतःकरण का चार वृत्ति है, अंतःकरण एक है, ये अंतःकरण का चार जो वृत्ति है, इसके द्वारा चार नाम इसका हो गया फंक्शन के अनुसार। कभी समय मिले तो चर्चा हम करेंगे। ये कारण शरीर जब तक रहे, चाहे आप दीक्षा ले लिए हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन जब तक आपका कानों में वास्तव Hari-katha पहुंचा नहीं, आपके दिल में धक्का लगा नहीं कि हमको मंत्र दिए हैं गुरु जी, दीक्षा ले लिया। दीक्षा तो बहुत सारे आदमी लेते हैं, पोपा जी कहते हैं बहुत सारे आदमी दीक्षा लेते हैं, लेकिन दीक्षा लेने का मतलब है दिव्य ज्ञान पैदा होना। किसी ने बोलते हमने दीक्षा लिए हैं, लेकिन इसका दीक्षा का क्या मतलब है, अगर इसका दिल में अपराकृत भावना दिव्य ज्ञान नहीं आया, ये गुरुजी कौन है, मैं कौन हूं, गुरुजी भगवान का कौन लगता है, भगवान कौन है, ये जगत क्या है, ये जो दिख रहा है इसका बाहर कुछ है कि नहीं, सारे ये जो रिलेशन है इसको बोलते हैं संबंध ज्ञान। इसका बारे में कभी चर्चा करेंगे। तो ऐसा करते करते देखा जाए अगर वास्तव दिव्य ज्ञान इसका पैदा हो जाए भजन करते करते तो ठीक है। एक सदगुरु आपका ज़िंदगी में मिल गया और दिव्य ज्ञान नहीं पैदा हुआ, इसका माने क्या होता है? या तो गुरुजी ठग है, या तो आप ठग है, ये दो हो सकता। बहुत सारे घटना है, हम बोल सकता अभी। गुरु जी का दिया हुआ जो हरिनाम वास्तव, ये जो ऐसा बड़ा महात्मा, इनके पास अगर हरिनाम दीक्षा मिला है, कोई भी बद्ध जीव हो, वो अगर वास्तव शरणागत हुआ, उसका मंगल हो के ही रहेगा, नहीं तो ये संभव नहीं। ये कैसे हो गया? और मंत्र जो गुरु जी दिया है, इसका माने भी ये है, मंत्र का मतलब क्या है? मननाथ त्रायते इति मंत्रो। जो चीज़ गुरुजी आपका कानों में दिया है, ये मनन, जैसे खाना खा लिया, हमको बहुत बार खाना देता, महाराज खा लो, बोलने से तो हम खाएँगे नहीं, हम जानते कितना खाना ज़रूरी है, शरीर के हिसाब से लेंगे। कोई कोई आदमी अगर खा भी लिया तो उसका क्या इंडाइजेशन हो जाएगा, बमिट हो जा सकता, या तो दस्त हो जाएगा, बेकार हो जाएगा, कोई लाभ नहीं। इसलिए डॉक्टरी टर्म में बोला जाता है, इसको डाइजेशन होना चाहिए, एसिमिलेशन होना चाहिए। हजम कर लिया, उसका बाद खाद्य का जो सार वस्तु है, खून के द्वारा सारे अंग प्रत्यंग में फैल जाएगा और आपको ताकत मिलते रहेगा। तो आपका मंत्र दिया हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि मंत्रों को गुरुजी दिया है, मंत्रों का जगह मंत्र है, हमका जगह हमारा जगह हम है, गुरु की गुरु जी का जगह गुरु जी है। ऐसा अगर लाखों आदमी दीक्षा ले लिया तो कान खोलकर सुन लो, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है। गुरु जी का साथ संबंध जोड़ो। जैसे संसारी आदमी शादी करने का बाद नाता जोड़ लिया बीबी का साथ, एक कहानी सुंदर, ये तो कहानी नहीं है, वास्तव है। एक बेटी का शादी होना है, अभी पंद्रह दिन बाकी है, शादी का सब कुछ सगाई, सब व्यवस्था हो गया, आशीर्वाद आशीर्वाद सब हो चुका है, और शादी का दिन अभी थोड़ा देरी है, लेकिन अचानक खबर आया वो लड़का जिसका साथ शादी होगा उसका एक्सीडेंट हो गया, डेथ हो गया। अब लड़की का, लड़की उसको देखे नहीं, फ़ोटो में शायद देखा होगा, तो उनका पास जब खबर आया तो बड़ा दुखी हो गया, दुखी तो हो गए, मन में बहुत चिंता चिंता चल रहा था, ऐसा संसार बैठाएँगे, ऐसे प्रेम के संबंध हो जाएगा, सारे चूर चूर हो गया। लेकिन एक बात ये पक्का है, अगर शादी होने का बाद हमने देखे हैं, चार महीने का अंदर स्वामी का डेथ हो गया, इनसे जो गुजारता है बेटिया रानी का अंदर, और अभी जो शादी नहीं हुआ, संबंध संबंध, संपर्क नहीं हुआ है, सिर्फ़ ये इतना जानकारी हुआ इसका साथ तेरा शादी होने जा रहा है। लेकिन वो संबंध होने का बाद जो पेन, जो कष्ट होता है और जो शादी होने का अभी बाकी है, एक नहीं होगा। होगा? शादी होने का बाद ही शादी के जो मंत्र है वेद से वहाँ बोला जाता है, जदिदम हृदयम तबो तदिदम हृदयम ममो इत्यादि वेद का मंत्रो, तुम्हारा हृदय और हमारा हृदय मिलके यूनिफाइड हो जाए, एकात्म हो जाए, भावना एक हो जाए, यही वेद के मंत्रों में, वेद वेद का मंत्रों में, विवाह का मंत्र में ये बताया गया। लेकिन आजकल का ये जो विवाह है, इसमें ये मंत्रों का जो वास्तव अर्थ है, ये प्रकाशित नहीं होता। और जड़ जगत का जो बड़ा एक दार्शनिक है, वो भी ये बताया, marriage is nothing but friendship between two human souls. शादी का मतलब है दो आत्मा का मिलन, दोस्ती। लेकिन दोस्ती कब होता है? वास्तव दोस्ती होता है तो उसमें स्वार्थ का संबंध नहीं रखता। लेकिन आजकल का स्वार्थ समाज ऐसा हो गया कि पल पल में अपना विचार रखते हैं कि इसमें हमारा स्वार्थ है, इसमें इनके स्वार्थ है। क्योंकि ये कुंठामय जगत है, वैकुंठ जगत नहीं है। वैकुंठ जगत में कोई हेजिटेशन नहीं है। ये जगत में जितना ही फेयर रिलेशन हो, दुखी मत मानना, ये पक्का बात है। बच्चा को बहुत प्यार करते हो, लड़का को, बेटिया रानी को, सब कुछ ठीक है, बीवी का साथ संबंध बहुत सुंदर है, ये हम जानते हैं। लेकिन शास्त्रों का विचार किया जाए तो ये जो रिलेशन है, it is not pure relation, विशुद्ध संबंध नहीं है। प्रभुपाद जी यहाँ तक भी बताया है, जगत का आदमी जानते हैं कि लायला मजनू का प्रेम है बहुत ऊंचा, ऊंचे सगाई। और जिम डेला जो साहित्य पढ़ा है अंग्रेजी में वो जानते हैं, इसका अंदर में जो प्रेम प्रीति है ये अलग सा है। नल और दमयंती महाभारत में आता है, इन दोनों का अंदर में प्रेम का जो संबंध है, जो कहानी है, ये बड़ा अजीब सा कहानी। इसमें ये सुनोगे तो लगेगा महाराज ये तो वास्तव प्रेम है, लेकिन प्रभुपाद जी ने बताए ये दुनिया का जितना भी प्रेम प्रीति है, संबंध है, जो भी विशुद्ध लगता है आपका दिल में, लेकिन ये डर्टी रिलेशन है, थोड़ा सा भी उसमें मैला रहेगा ही रहेगा, क्योंकि ये वैकुंठ जगत नहीं है।
वैकुंठ जगत, ये जो चौदह भुवन है, इसका बाहर है ब्रह्मा, ये, ये जो ब्रह्मा चौदह भुवन नीचे और ऊपर, ऊपर में तो ब्रह्म लोग ब्रह्मा, ये ब्रह्म आप तो ये जितना सारे बद्ध जीव है ये भोगने के लिए व्यस्त रहता है, होगा ही, स्वाभाविक है, ये दोष नहीं है आप लोगों का, किसी का दोष नहीं है, ये मायादेवी का चक्कर है। हर कोई का दिल में भोगने का टेंडेंसी होगा ही होगा, क्योंकि इसमें छुटकारा है नहीं, बॉन्डेज सोल का यही स्थिति है। लेकिन कान खोलकर सुन लो, ये जड़ जगत की में ये जो रक्त मांसों का जो संबंध है, इसमें जो भोगने का तरीका है, जो चीज भोगते हो, इसको शास्त्र में बोला गया स्थूल भोग, स्थूल मोटा भोग, जैसे मोटा बुद्धि बोला जाता है ना, ये तो मोटा भोग, स्थूल भोग, मैटर। लेकिन स्वर्ग में जाओ, ये जगत, ये जगत में जो चीज भोगोगे वहां भी वो सब भोग है, लेकिन वहां भोगों का तरीका चेंज हो जाता है, यहां से बहुत फाइन हो जाता है। फाइन जानते हो, मोर फाइन। वहां का, यहाँ जो आप सुंदर गंधों को लोगे, यहाँ जो आपका एंजॉयमेंट होगा, वहां ऊपर में जाओगे पारिजात का सौगंध, पारिजात का सौंदर्य, वो कई गुना ज्यादा है। I can not compare, हम तुलना नहीं कर सकता, तुलना करें तो हम बोका है, मूर्ख है। इसका ऊपर ऊपर जाओ, इसका ऊपर ऊपर जाओ, ये मर्तुल हो गए, भूर भुव स्व महो जनो तपो सत्य, ऊपर में जाओ, जितना ऊपर ऊपर जाओगे ये सब लोगों के लो, ये सब एक एक लोगों में जड़ जगत, जड़ जगत से जो जड़ जगत के जो आदिवासी हैं, इनसे उसका एंजॉयमेंट का तरीका अलग होता है। समझा मेरा बात? आगे चलकर जब ब्रह्मा का लोक में जाओगे, कभी अब आपको ऐसा मिले, क्योंकि सनातन जी सुंदर कंपैरेटिव स्टेटमेंट दिया है। ब्रह्मलोक में चला गया गोप, गोप कुमार, ग्रेजुअली ये जगत का एंजॉयमेंट कैसा है, अंतिम में ब-, ब-, वैकुंठ जगत में जहां वहां क्या स्थिति है, इसका ऊपर गोलोक बिहारी वह स्थिति क्या है, गोलोक, गोलोक है उसका अंदर में भाग है सुंदर, वृंदावन वन का अंदर में क्या मिठास है, क्या एंजॉयमेंट है। सिर्फ कीर्तन करो मोहे वृंदावन लागे निको, ये तो महाराज इसमें क्या फायदा होगा। वृंदावन निको लगा सचमुच, कसम से बोलो, वृंदावन लगा निको? जिसको वृंदावन निको लगा तो उसमें संसार का दुर्गंधो, गंदगी उसको अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन निको नहीं लगा, वो कीर्तन गाते हैं, मोहे लागे वृंदावन निको। ये ऊपर जाके जब ब्रह्मलोक में पहुंचोगे, आप पागल हो जाओ, हैरान हो जाओगे। नारद जी वर्णन किए एक जगह पुराण में, बोले वहां ब्रह्मलोक में ब्रह्मा जहां विराजते हैं वहां तरह तरह के एंजॉयमेंट। ब्रह्मा, ब्रह्मा जी जहां रहते हैं ब्रह्मलोक में, वो सिनारी बदलते रहते हैं। बोले एक एक मुहूर्त ऐसा देखा, दूसरा मुहूर्त में रंग, कलर, एंजॉयमेंट सारे चेंज होते रहता है। यहां कुछ नहीं, एक उदाहरण दे दे आपको पता चलेगा। यहां आपका रेवती मैया आप जानते हो, बलदाऊ जी का पत्नी रेवती देवी। रेवती देवी को शादी देने के लिए उसका पिताजी सोचे कि महाराज ब्रह्मा जी से पूछ के आए किसका साथ हमारा बिटिया रानी का शादी दे, क्योंकि कोई आदमी तो है नहीं ऐसा इसके लायक, इनके लायक। तो इनके लेके चला गया कहाँ, ब्रह्मलोक में। अब ब्रह्मलोक में जब पहुंचे तो देखे ब्रह्मा जी बिजी है, व्यस्त है, नृत्य कीर्तन चल रहा है वहां, थोड़ा व्यस्त है। उसमें वो सोचे कि थोड़ा बहुत वेट कर ले, क्योंकि अभी बीच में तो कथा नहीं होगा, बात नहीं हो सकता। तो थोड़ा कीर्तन हो गया, उसका बाद ब्रह्मा जी का पास पहुंचे, दंडवत किए और अपना परिचय दिए, सब कुछ बताए, ऐसा ऐसा हालत है, हो हम मर्तलोक में जाकर किसका साथ हमारा बेटिया रानी का शादी दे। ब्रह्मा जी तो पहले बताए कि आप जो ब्रह्मलोक में पहुंचे हो, इसके बाद आप जो मर्तलोक में पहुंचोगे, आप वहां जाके देखोगे सत, आप तो, तो सत्ययुग का कहानी है, सत्य तेता चला गया, दापर जी का, दापर जी के अंत में आ गया। आप जब, जब मर्तलोक में पहुंचोगे देखो दापर जी का अंत है, अंत है। वहां जाकर देखोगे कृष्ण बलराम दो भाई अवतीर्ण हुए। ये बलदाऊ जी महाराज कोई साधारण नहीं है, ये साक्षात कृष्ण का प्रथम प्रकाश है, भगवान ही है। इनके साथ आपका बिटिया रानी का शादी कर दो। बोलो, बोल के ऊपर जा जब गया, ब्रह्मा जी बोल दिया है सब, तो महाराज अब हिसाब करो। वो ब्रह्मलोक में पहुंचा, वहां थोड़ा बहुत टाइम वेट किया, नृत्य कीर्तन, कीर्तन चल रहा था, नृत्य कीर्तन। ये जो आपका हिसाब में जो टाइम है, आप ब्रह्मलोक का हिसाब में टाइम अगर जोड़ लो, वहां थोड़ा नृत्य कीर्तन के लिए थोड़ा वेट किया। ये जो टाइम का स्पैन है ये कितना है, वो सतयुग तो चला ही गया, त्रेता युग चला गया, द्वापर युग का अंत आ गया। आप टाइम का भी हिसाब लगाओ कैसा।
आपका जो टाइम देखते हो घड़ी में, ऐसा ऐसा करके हर वक्त पल पल में, आज स्वर्ग में जो टाइम है वो टाइम का हिसाब लगाओ कैसा है, आश्चर्य बन जाओगे। किस लिए पिताजी जो पितृलोक है, किसी का अगर बाबा पर बाबा सब मर गया, उनको सालों में एक बार पिंडी चढ़ाने का, पिंडी देने का विधान है। देते हैं ना, जल पानी देते हैं पिंडी, वार्षिक वार्षिक एक साल में एक बार। इसका कारण क्या है? बोले इसका कारण ये है कि यहाँ आप जो एक दिन दिन में भोजन करते हो उसका एक दिन हो जाता है एक साल में, उसमें एक बार उसको पानी और जल देने का विधान है। ये सब रिलेटिव है। ध्यान से विचार करो, ध्यान से विचार करो। जो सब संसार में आप, आप विचारते हो, आप रहते हो, सारे रिलेटिव हैं। इस घर मिला इतना सुंदर हवेली, इसके बाद नेक्स्ट जन्म में ये तो नहीं मिलेगा, दूसरा मिल जाएगा। ऐसा करते करते बदलते रहे। लेकिन बद्ध जीव अगर निश्चय कर ले तो जिंदगी में एक ही काम है, सिंगल ड्यूटी। वो क्या है? गुरु वैष्णव का अनुगत्य करो। लेकिन ये कर नहीं सकता, ये करना बाकी सब कर सकता, लेकिन ये नहीं कर सकता। क्यों? बोले इसका स्वभाव ऐसा दुर्गंध दूषित हो गया कि ये सोचता ही नहीं, समझता ही नहीं क्या अनुगत्य होता है। वास्तव अनुगत्य के द्वारा शिष्य का अंदर में अपनापन नहीं रहता। ऐसे तो साधु गुरु वैष्णव को दंडवत करो वास्तव अंदर से, दंडवत भी अगर वास्तव करो, नमो इसका माने भी ऐसा ही है। प्रभुपाद जी सुंदर पर नौ मतलब निषेध, म मतलब अहंकार, नमः ये जो नमो बोला ना, नौ मतलब निषेध किया, अर्थात अपना अहंकार को जलांजलि दे दो चरण में गुरु वैष्णव का। जैसे एक उदाहरण दे दे, आप हफ्ता दो हफ्ता हो गया, जितना सारे ठाकुर जी का फूल तुलसी निकाला है पूजा करते करते, अब एक जगह रख देते हो, जितना सारे जल निकाला है भगवान को स्नान कराने के बाद, या तो कुछ भी ठाकुर जी का पानी है, गंगा पानी कुछ भी, एक कलसी में डालकर रख दो, सारे भर्ती हो जाए। सात दिन का बाद आपका समय होता है संडे, आप क्या करोगे, गंगा में जाके ये कलसी को धोकर पानी का जो उसमें जो जितना सारे फूल तुलसी है, जब पुराना ठाकुर जी का, उसमें क्या करोगे, गंगा पानी में जाओगे, गंगा दंडवत करके उतारोगे पानी में। उसके बाद कलसी को क्या करोगे, कलसी को ऐसा मुख कर दोगे। ऐसा कर, करते से क्या होगा, कलसी का अंदर जितना अंदर पचा हुआ फूल है, तुलसी है, जितना सारे पानी है, सब दूषित जितना पदार्थ, जितना सारे पदार्थ है, भगवान का चीज तो दूषित नहीं होता है, सब पवित्र ही है। कहने का ये मतलब है जितना सारे पुराना है जो बासी है उसको बासा उसको सब फेंक के उसमें उसको ठीक करके माटी दे के सब करके फिर आप नया पानी भरोगे। तो घड़ा को जो लेके गया, पहले आपका काम क्या है, घड़ा को ऐसा कर दो। ऐसा करने से क्या है, सब सब निकल गया। उसका बाद पानी में दो, उसका बाद वॉश करके उसको घड़ा को क्या करोगे, ऐसा करोगे। तो दंडवत जब ऐसे करोगे, आपका जो मस्तक रूपी घड़ा, इसमें जितना सारे दूषित दुर्गंध वस्तु है, अपनापन है, जितना सारे सब साधु गुरु वैष्णव के चरण में डाल दो। और डालने के बाद दंडवत करके वांछा कल्पतरुवस्य कृपा सिंधु पतितानंग पावन वैष्णव भ्यो नमो नमः बोल के जब उठोगे दंडवत करके, तो शुद्ध बुद्धि आपका ये जो इधर बढ़ जाएगा। शुद्ध बुद्धि मतलब जिस बुद्धि के द्वारा आप लगन लगा सकते हो, भगवान का चरण में भजन कर सकते हो, तो मतलब बद्ध जीव का काम ही है ये है, दूसरा कोई काम नहीं है। काम ये है कि गुरु वैष्णवों का अनुगत्य में भगवान का भजन करे, गुरु वैष्णव का अनुगत्य में भगवान का भजन करे। गुरु वैष्णव तो अपना कुछ नहीं कराएंगे। तो ये अगर हुए तो आपका बद्ध अवस्था का जरूर हम वादा करते हैं, आपका इस जड़ संसार से आपका छुटकारा मिलेगा, नहीं तो बद्ध जीव का छुटकारा मिलना संभव नहीं। काल संभव है तो चर्चा करेंगे, थोड़ा श्लोक इसका ऊपर और चर्चा करेंगे। लब्धा सुदुर्लभमिदम बहु सम्मानते इतना श्लोक का चर्चा करें। आज सेकंड टाइम हो तो और करेंगे। अभी महाराज जी को थोड़ा बोलने के लिए हम अनुरोध करते हैं कि हम ही बोलते चलेंगे, ये सन्यासी हैं, हम तो सन्यासी है नहीं। <laughs> वांछा कल्पतरु से कृपा सिंधु भवच पतितानंग पावन वैष्णवेभ्यो नमो।